दोस्तों, अगर आप Bank Of Baroda में Account Open करते हैं तो आपको welcome kit bank of Baroda की तरफ से आपके घर पे भेज दिए जाते हैं। तो Bank Of Baroda में अगर आप सेविंग Account Open करना चाहते हैं तो मिनिमम बैलेंस दो हज़ार रुपये है। आप अगर स्टूडेंट हैं तो भी आप ओपन करा सकते हैं, आपको दो हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस रखने होंगे। तो आप Bank Of Baroda में जाके भी ओपन करा सकते हैं, या तो आप बी ओ बी ऐप जो है बी ओ बी वर्ल्ड करके आप उसको डाउनलोड करके भी बना सकते हैं अकाउंट। तो आप सेविंग अकाउंट घर से भी बना सकते हैं, वीडियो के वाई सी आपको करने होते हैं, या तो आप नियरेस्ट ब्रांच जा सकते हैं, वहाँ से भी सेविंग Account Open कर लेंगे। उसके बाद आपको welcome kit आ जाएगा आपके घर पे। देख सकते हैं यहाँ पे पचहत्तर वर्ष आज़ादी अमृत महोत्सव है और यहाँ आप देख सकते हैं welcome kit है। देख सकते हैं welcome kit to smart banking bank of Baroda की तरफ से दिया जाता है, जिसमें कि आपको डेबिट कार्ड हो, डेबिट कार्ड होते हैं, इंटरनेशनल बैंकिंग होता है, मोबाइल बैंकिंग होता है, एसएमएस बैंकिंग होता है और मिस कॉल बैंकिंग होता है। देख सकते हैं तो ये Bank Of Baroda की तरफ से welcome kit होता है। इसमें क्या-क्या होते हैं आपको मैं बताऊंगा। बी ओ बी वर्ल्ड इसका एप्लीकेशन होता है, आप वहां से जाके सारा कुछ कर सकते हैं। बी ओ बी में Account Open करते हैं तो आपको ये फैसिलिटी मिलता है। अगर आप सेविंग Account Open करते हैं और आप चाहते हैं डेबिट कार्ड नहीं लेना, तो आप बी ओ बी वर्ल्ड से debit card, virtual debit card application से आप कर सकते हैं। Virtual Debit Card से आपको सारे काम होंगे। तो आप जनरेट कर सकते हैं Virtual Debit Card आप साल में तीन बार, तो आप ये भी कर सकते हैं और कोई चार्ज उसके लिए नहीं होगा। आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको एड्रेस लिखे होंगे सारा कुछ, जैसा कि मैंने किया था। मैं डेबिट कार्ड नहीं लिया बी ओ बी से, एप्लीकेशन से Virtual Debit Card generate कर लिया, जिसके लिए कोई चार्ज नहीं होते हैं। तो आप बी ओ बी का तीन बार आप ले सकते हैं Virtual Debit Card और आप उससे फ़ोनपे या अमेज़न पेटीएम किसी में लिंक कर सकते हैं। तो आप ये भी कर सकते हैं, क्योंकि डेबिट कार्ड के चार्ज होते हैं समथिंग दो सौ पंचानवे रुपये आपको चार्ज होते हैं ईयरली के। तो अगर आप नहीं लेना चाहते हैं डेबिट कार्ड बी ओ बी world के, तो आप B O B world application download करेंगे, वहाँ से Virtual Debit Card generate कर लेंगे। तो welcome kit में आप देख सकते हैं मुझे कुछ नहीं मिला है, क्योंकि मुझे चेकबुक लेना ही नहीं था, मुझे पासबुक मिल चुके थे वहीं पे। बड़ौदा में Account Open किया तो पासबुक मुझे जस्ट ही मिल गए, क्योंकि मैं बैंक विजिट किया था। और चेकबुक मैंने बताया जो मुझे नहीं चाहिए। उसके बाद एटीएम मुझे मैंने बताया जो नहीं चाहिए, क्योंकि एटीएम के चार्ज थे। तो आप देख सकते हैं बस मैनुअल गाइड मुझे भेजा गया है welcome kit में, और कुछ भी नहीं है, क्योंकि मुझे एटीएम लेना ही नहीं था। पासबुक मुझे मिल ही चुका था और चेकबुक लेना ही नहीं था जिसके कि चार्ज होते हैं। तो जो चार्ज वाला चीज़ है वो लेना ही नहीं था, इसलिए ये दिए गए हैं आप welcome kit में, जो कि बस बी ओ बी वर्ल्ड की तरफ से दिए गए हैं। और ट्रांजैक्शन चार्ज इसमें सारा कुछ बताए गए हैं, जो आप कितने ट्रांजैक्शन निकाल सकते हैं। तो B O B A T M से आप जाके पाँच टाइम निकाल सकते हैं, अदर से आप तीन टाइम निकाल सकते हैं, उसके बाद आपको चार्ज लगेंगे।